हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गाइस आज हम एक बहुत अच्छी वीडियो के साथ आप लोगों के बीच में आए हैं। आज जो वीडियो ये आप देख रहे हो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं 12th क्लास के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, issue of debenture की Entries इन रिगार्ड ऑफ, किसके रिगार्ड में, Redemption पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये टॉपिक आज के आज आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, बहुत अच्छा टॉपिक रहने वाला है। तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको ये सारा का सारा टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए। So let's start guys, start करते हैं आज का टॉपिक। हम Debentures की क्या कर रहे हैं एंट्री, Debentures के इशू की entry, issue of debenture with redemption point of view, redemption point of view. Alright guys, guys अभी तक जो आप लोगों ने इस चैप्टर में किया issue of debenture में, वो क्या किया आपने? केवल issue of debenture की Entries डाली, कहीं पर वहां पर कहीं पर भी Redemption के बारे में बात नहीं की गई थी कि Redemption इस तारीख को होने वाली है, इतने रुपीस में होने वाली है। लेकिन जब मैंने चैप्टर ये स्टार्ट करवाया था, जब मैंने आपको थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इस डिबेंचर के बारे में, इस चैप्टर के बारे में, issue of debenture के बारे में आपको बताया था, तो याद कीजिए मैंने बताया था जब भी डिबेंचर इशू किए जाते हैं उसी के साथ जो Redemption की टर्म्स है वो भी मेंशन की जाती है इशू के समय। तो जब हम इशू कर रहे हैं Debentures को, उसी समय हमें Redemption की टर्म्स पता है। तो गाइज हमें पता है कि Redemption फ्यूचर में किस तरीके से किया जाएगा, कितना अमाउंट पे किया जाएगा। तो गाइज हमें इशू की एंट्री करते समय जो Redemption कर रहे हैं फ्यूचर में हम रिडीम करने वाले हैं, उनको भी हमें क्या करना पड़ेगा, इशू के समय जब एंट्री पास करेंगे उसको भी कंसीडर करना पड़ेगा। तो आज हम ये वाला टॉपिक आप लोगों के बीच में लेकर आ रहे हैं कि अगर हम issue of debenture की Entries करते हैं with redemption point of view, मतलब Redemption की टर्म्स को भी कंसीडर करके जब इशू की Entries की जाएंगी तो वो कैसे होंगी। तो गाइज मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से ये टॉपिक क्लियर करने वाला हूं, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझना है। देखिए गाइज अब हम बात कर रहे हैं इशू। आपको पता है इशू जो हो सकता है, डिबेंचर इशू कर सकते हैं हम किस पर, पार पर भी, Premium पर भी और Discount पर भी। यस भैया, ये तो हमें पता है। अब Redemption की बात आती है, Redemption आप कैसे कर सकते हो गाइस, समझना। आपको मैं कहूं कि मैं आपको 10 साल के बाद, आपको आज मैं आपसे 100 रुपए ले रहा हूं, 100 रुपीज ले रहा हूं और आपको 10 इयर्स के बाद 100 रुपीज वापस कर दूंगा। भैया ऐसे कैसे?
हमें इंटरेस्ट कौन देगा? यस, मैं ये कह रहा हूं कि आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा हर साल या हाफ ईयरली मैं आपको इंटरेस्ट भी दूंगा। क्या आप मुझे पैसा दोगे या नहीं दोगे? बिल्कुल भैया, फिर तो हम दे देंगे। मतलब Redemption अगर मैं किस पर कर रहा हूं, पार पर, और मैं आपको रेगुलरली बोल रहा हूं कि आपको इंटरेस्ट दूंगा, तो आप पैसा देने के लिए तैयार हो जाएंगे। अगर मैं ये कहता हूं आज आप मुझे सौ रुपए दो, मैं आपको टेन इयर्स के बाद टेन इयर्स में मैं आपको हंड्रेड एंड टेन रुपीज दूंगा और साथ साथ मैं आपको इंटरेस्ट भी दूंगा। अरे भैया फिर तो मजा ही आ जाएगा, आप हमें दस रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हो, इंटरेस्ट भी दे रहे हो, फिर तो हमारी बल्ले बल्ले हो जाएगी। यस गाइस, तो Redemption Premium पर भी हो सकता है। लेकिन अगर मैं बोलूं आपको कि मैं आज आपसे सौ रुपए ले रहा हूं और मैं आपको फ्यूचर में नाइंटी दूंगा और आपको क्या दूंगा, साथ में इंटरेस्ट रेगुलरली दूंगा। भैया हम पागल थोड़ी हैं, हम क्यों देंगे पैसा, हमें पैसा देने की जरूरत है, इससे अच्छा हम बैंक में डाल देंगे, बैंक भी तो हमें इंटरेस्ट देता है। बिल्कुल सही। तो Redemption जो होता है गाइस, जब हम इश्यू करते हैं उस समय अगर Redemption के पॉइंट ऑफ व्यू को कंसीडर करते हैं, क्योंकि इश्यू के समय Redemption की टर्म्स मेंशन की जाती है, तो उस समय Redemption जो है वो किस पर नहीं होता है, Discount पर होता नहीं है, या तो पार पर होगा या Premium पर होगा। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। तो यहां पर हमारे पास सिक्स केसेस बनते हैं। एक तो पहला इश्यू एट पार, पहला case issue at par, redemption at par. मैं तीनों को एक दो तीन इसके साथ लेता हूं पार पर। Alright guys, issue at premium, premium, redemption at par. Yes भैया बिल्कुल सही। उसके बाद भैया हम बताएंगे, बताओ बताओ जल्दी से। इशू एट Discount, यस बिल्कुल सही, issue at, issue at discount and redemption at par, बिल्कुल सही, आपको तो आ गया। यस भैया हमें आ गया। इसके बाद तीस चौथा केस भैया हम ही बताएंगे, बताओ फिर। इशू एट पार, यस बिल्कुल सही, and redemption at premium. Very nice guys, बहुत बढ़िया। फिफ्थ भी हम बताएंगे, इशू एट पार, नहीं पार नहीं, Premium. यस भैया गलती से बोल दिया, redemption at premium. Alright guys, उसके बाद लास्ट केस आ रहा है issue at discount and redemption at premium. बिल्कुल सही, आपको तो आ गया। चलिए गाइस, एक एक केस के बारे में हम डिस्कस करते चलते हैं, इनकी Entries क्या होगी उसके बारे में डिस्कस करते चलते हैं। सबसे पहला आ रहा है हमारे पास इशू एट पार और redemption at par. Yes guys, तो हम एक काम करते हैं, हम इशू की भी एंट्री कर लेते हैं और साथ साथ Redemption की भी एंट्री कर लेते हैं। चलो गाइस लेट्स गो। अब मुझे ये बताइए, मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, क्या आपको, आप सो, कहने का मतलब क्या हुआ, सौ रुपए में हमने इशू किया और रिडीम भी कितने में कर रहे हैं, सौ रुपए में। हमें फ्यूचर में, आप सोचिए आपकी कंपनी सौ रुपए ले रही है और फ्यूचर में आपको सौ देना है, क्या फ्यूचर में आपका नुकसान हो रहा है? नहीं हो रहा। हो रहा है या नहीं हो रहा है? नहीं हो रहा है। तो हमें आज ही, क्योंकि कंजर्वेटिज्म अप्रोच जो हमारा प्रूडेंस जो प्रिंसिपल होता है वो क्या कहता है, प्रूडेंस कॉन्सेप्ट हमारा क्या कहता है कि फ्यूचर के लॉसेस को आज ही अपना लॉस मानना है। अब फ्यूचर में कोई लॉस ही नहीं है तो आज लॉस मानने की क्या नहीं है, जरूरत नहीं है। तो सीधा इशू की एंट्री सिंपल हो जाएगी। क्या एंट्री हो जाएगी, मान लीजिए सारा पैसा हम लमसम में मंगवा रहे हैं तो bank account debit to debenture application and allotment, alright, जो परसेंट होगा वो लिख देना। उसके बाद debenture application and allotment account debit two percent debenture जो भी है, गाइस क्लियर है, कितना आ जाएगा, हंड्रेड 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 हंड्रेड। ये तो हुआ अगर हम लमसम कर रहे हैं। अगर इंस्टॉलमेंट पे है तो आपको पता ही है, पहले एप्लीकेशन की हो जाएगी, फिर अलॉटमेंट की हो जाएगी, फिर फर्स्ट कॉल की हो जाएगी, फिर सेकंड एंड फाइनल कॉल। आप ये कर सकते हो। आई होप ये बात आपको समझ आई होगी। हमने सिंपल, हमें बेसिकली फ्यूचर में कोई लॉस नहीं हुआ है, इसीलिए हम उस लॉस को आज ही बुक नहीं कर रहे हैं, आज ही उस लॉस को दिखा नहीं रहे हैं। तो सिंपल एंट्री हो जाएगी, सौ रुपए आ रहा है, bank account debit to debenture application and allotment, और debenture application and allotment account debit to debenture, that's it. और अब Redemption की एंट्री गाइस, ये आप लोगों के लिए नहीं है, ध्यान से समझना। Redemption में जब दस साल में Redemption होगा तो हम क्या कहेंगे, जो डिबेंचर लायबिलिटी में आ रहे हैं वो खत्म होंगे। हम क्या कहेंगे, percent debenture account debit, alright guys. और किसको दिया जाएगा, डिबेंचर होल्डर। कितना पैसा दिया जाएगा, हंड्रेड, हंड्रेड ही डिबेंचर में शो हो रहा है क्योंकि डिबेंचर में हमेशा ओरिजिनल वैल्यू आती है। और उसके बाद debenture holder account debit to bank, that's it, hundred and hundred. तो ये आपका फर्स्ट केस हो गया। अरे भैया इतना आसान, yes guys, that is quite easy, बहुत आसान है। इसके बाद देखिए, इसके बाद हम सेकंड करते हैं, issue at premium redemption at par. Yes guys, भैया अब हम कोशिश करते हैं, हम बताएंगे, बताओ फिर इशू की भी एंट्री करते हैं और Redemption की भी एंट्री करते हैं। भैया इशू किया सौ वाला एक सौ दस में, लेकिन रिडीम करना है सौ में। अब बताइए क्या आपको फ्यूचर में नुकसान है, सौ रुपए देना है, सौ वाला आपका सौ वाला एक सौ दस में किया वो तो Premium पर किया है, लेकिन सौ वाला आपको फ्यूचर में सौ रुपए ही देना है, क्या आपको लॉस है? नहीं भैया कोई लॉस नहीं है। तो आज ही हम जब इशू करेंगे उस समय कोई लॉस बुक करेंगे नहीं। तो गाइस बताइए क्या एंट्री होगी, भैया लिखिए जल्दी से। हमारे पास जो आएगा पैसा एक सौ दस आएगा, क्योंकि सौ वाला हमने कि, किसमें किया, दस में, दस रुपए एक्स्ट्रा में, जो, जो वो किसमें जाता है, सिक्योरिटी Premium रिजर्व। सेक्शन फिफ्टी टू क्या कहता है भैया, जब भी आप कोई सिक्योरिटी इशू करेंगे उस पर कुछ भी एक्स्ट्रा आएगा वो सिक्योरिटी Premium का है। तो bank account debit to percent debenture application and allotment कितना आ जाएगा, हंड्रेड एंड टेन, हंड्रेड एंड टेन, यस बिल्कुल सही। उसके बाद debenture percent debenture application and allotment कितना हो जाएगा, हंड्रेड एंड टेन, two percent debenture. Debenture में हमेशा ओरिजिनल अमाउंट, और ये दस रुपए किसका है, security premium reserve account. Yes guys बिल्कुल सही, आपको तो आ गया, यस भैया बिल्कुल क्लियर है। अब Redemption की एंट्री ये सेम ही हो जाएगी, debenture percent debenture account debit same हो जाएगी जो ऊपर हमने किया है, क्योंकि हमें सौ रुपए ही देना है। Percent debenture account debit to debenture holder और debenture holder to bank, that's it.
ये भी हमारा दूसरा केस हो गया। अरे भैया ये तो बहुत इजी है, ये तो बहुत मजा आ गया, हमें तो दो मिनट में टॉपिक समझ आ गया। यस गाइस, अब देखिए अगला भी आप लोग कर सकते हो। यस भैया हम करेंगे। चलिए गाइस, अब हमने क्या किया है, issue at discount and redemption at par. चलिए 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 भैया बताइए। नहीं भैया हम बताएंगे। Discount मान लीजिए सौ वाला हमने कितने में इशू किया, नब्बे, लेकिन देना कितना है, सौ रुपए। अब बताओ फ्यूचर में लॉस हो रहा है? हाँ भैया लॉस हो रहा है। कहाँ लॉस हो रहा है भाई? भैया नब्बे ले रहे हैं लेकिन सौ दे रहे हैं। हाँ तो वो सौ का ना, सौ वाला हमने इशू किया नब्बे में, कंपनी ने इशू किया है। अब फ्यूचर में तो कोई नुकसान नहीं है ना, ओरिजिनल वैल्यू तो सौ रुपए, सौ रुपए वाला हमने इशू किया नब्बे में, ये इशू ये Discount दिया है, लेकिन सौ वाला हम फ्यूचर में सौ ही पे कर रहे हैं। डिबेंचर में तो सौ ही जाएगा, डिबेंचर में क्रेडिट सौ होगा, आप पे भी सौ कर रहे हो तो आपका कोई लॉस नहीं है। पहली बात फ्यूचर का कोई लॉस नहीं है। ऑलराइट गाइस, यस भैया बिल्कुल सही। तो देखो हम इशू की एंट्री क्या करेंगे, आप बताइए। आपके पास पैसा कितना आएगा भैया, नाइंटी आएगा, तो bank account debit two percent, debenture application and allotment कितना आ जाएगा, नाइंटी एंड नाइंटी। डिबेंचर परसेंट लगा लेना गाइस, ये आप कर सकते हो। And allotment account debit two percent debenture, नहीं गाइस अभी परसेंट डिबेंचर नहीं लिखना है, यहां पर नाइंटी आएगा। देखिए गाइस नाइंटी आएगा, इसके बाद क्या आएगा, Discount दिया है, याद होगा Discount, यस भैया हमें तो याद है, discount on issue of debenture debit हो जाएगा कितने से, टेन, और उसके बाद परसेंट क्या हो जाएगा डिबेंचर, दैट वुड बी क्या हो जाएगा हंड्रेड। और आपको बहुत अच्छे से पता है जो discount on issue of debenture है उसका हम क्या करते हैं, उसको हम उसी साल राइट ऑफ करवाते हैं। पहला किससे, सिक्योरिटी Premium, अगर सिक्योरिटी Premium नहीं है तो Discount से, सॉरी कैपिटल रिजर्व से, अगर कैपिटल रिजर्व नहीं है तो लास्ट में statement of profit and loss, लेकिन उसी साल उसको क्या करवाया जाता है, write off. Alright guys, अब अगेन हमें क्या करना है, हमें ये तो हमारी Entries हो गई इशू की, और गाइस अगर इंस्टॉलमेंट में होगा तो आपको पता है पहले एप्लीकेशन फिर अलॉटमेंट, और आपको पता है अगर कुछ ना बोला गया हो Discount Premium ये सब अलॉटमेंट पर होता है, ये हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद जो, जो हमारी Redemption है, अगेन हमें पार पर देना है, सौ रुपए देना है, तो सेम एंट्री जो अभी हमने की है वही हो जाएगी। आई होप ये बात आप लोगों को समझ आई होगी। इसके बाद हमारे पास केस आ रहा है फोर्थ, ये अब अच्छे केस स्टार्ट हो गए हैं गाइस, इसको ध्यान से समझना। गाइस फोर्थ केस क्या कह रहा है, अगर हमने इशू किया है किस पर, issued at par and redemption at premium. Yes guys, issue किया सौ रुपए में, उसके बाद रिडीम कर रहे हैं गाइस Premium मतलब एक सौ दस रुपए में। अब बताओ क्या फ्यूचर में लॉस हो रहा है? यस भैया अब हो रहा है, दस रुपए एक्स्ट्रा पे कर रहे हो। यस, अब हमें इस लॉस को recognise at the time of issue करना पड़ेगा। तो एंट्री क्या होगी, इशू की एंट्री क्या होगी गाइस? पहली बात तो आपके पास पैसा कितना आएगा, bank account debit two percent debenture application and allotment, कितना पैसा आएगा, हंड्रेड और 100, 110 नहीं आएगा क्योंकि 100 में इशू किया। उसके बाद percent debenture application and allotment account debit कितना आ जाएगा गाइस, 100। अब फ्यूचर का लॉस आज ही हम अपना लॉस मानेंगे, तो इसको लॉस को हम क्या करते हैं, debit. Loss on issue of debenture, of debenture कितना आ जाएगा, 10, और 2 में परसेंट डिबेंचर, इसमें तो ओरिजिनल अमाउंट जाता है 100, और ये गाइस जो लॉस है ये हम क्या करेंगे, साइड में रखेंगे, एक डब्बा बना लेंगे, डब्बे में रखेंगे, ताकि जब Redemption होगी उस समय उस डब्बे में से पैसा निकालकर पे ऑफ कर दिया जाएगा, जिसे बोला जाता है premium on redemption of debenture. Premium on redemption of debenture ये कितना हो गया, 10। हमने एक तरफ तो इसको क्या किया, लॉस किया, लॉस बुक किया, और दूसरी तरफ अब हमने वो किसी को दिया थोड़ी, हमने अपने प्रॉफिट में से या हमने सिक्योरिटी Premium में से, कैपिटल रिजर्व में से या अपने statement of profit and loss में से साइड कर लिया, दिया थोड़ी, हमने उसको एक डब्बे में डाल दिया जिसका नाम है premium on redemption of debenture. और आपको पता है लॉस जो है, अगेन लॉस को हम क्या करेंगे, उसी साल राइट ऑफ करवाते हैं सिक्योरिटी Premium से, कैपिटल रिजर्व से या statement of profit and loss में, इस सीक्वेंस में। और जो Premium है गाइस, अब ध्यान से समझना, जो premium on redemption of debenture है ये कहां जाता है, ये जाता है गाइस, ये जाता है। अब इसमें भी दो बातें आती है। अगर ये हमारी क्या है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है, मतलब हमें लॉन्ग टर्म में पे करना है, अग-, और दूसरा अगर हमें, हमने इसको शॉर्ट टर्म में पे करना है। अगर ये लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, मतलब हमें लॉन्ग टर्म में पे करना है, तो ये कहां जाएगा, नॉन करंट लायबिलिटी में अदर लॉन्ग टर्म बोरोइंग। तीसरा पार्ट होता है नॉन करंट लायबिलिटी में चार पार्ट होते हैं, one is long term borrowing, दूसरा deferred tax liability, other long term liability, long term provision. तो तीसरे में अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी में ये हमारा लॉन्ग टर्म बोरोइंग नहीं, सॉरी लॉन्ग टर्म लायबिलिटी में, अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी में ये जाता है। और इसके बाद अगर हम इसको शॉर्ट टर्म मानते हैं या डिबेंचर को current maturity of long term debt के तौर पर दिखाते हैं या डिबेंचर को शॉर्ट टर्म बोरोइंग में, तो premium on redemption of debenture को कहां दिखाया जाएगा, इसको हम करंट लायबिलिटी में अदर करंट लायबिलिटी में क्या किया जाएगा, शो किया जाएगा। आई होप ये बात आपको समझ आई होगी, बिल्कुल अच्छे से आ गई है भैया। अब बात आई गाइस, अब Redemption की एंट्री नहीं सेम नहीं है। अब पे कितना करना है गाइस, 110 पे करना है, तो परसेंट डिबेंचर, डिबेंचर में तो ओरिजिनल है तो हंड्रेड, 100 ही डेबिट होगा, लेकिन हमने डब्बे में डाला हुआ है जिस डब्बे का नाम है premium on redemption of debenture. अब वो भैया डब्बा खाली हो जाएगा, डिबेंचर कितना आ जाएगा 10, और हम किसको देंगे, डिबेंचर होल्डर को कितना देंगे 110, और क्या हो जाएगा, debenture holder to bank. Yes भैया ये तो बहुत आसान है। Yes guys that is quite easy. I hope fourth case भी आप लोगों को अच्छे से आया होगा। यस भैया बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। इसके बाद हमारे पास फिफ्थ केस आ रहा है, अगर हम डिबेंचर को इश्यू करते हैं किस पर, इश्यूड एट Premium, और Redemption भी किस पर हो रही है, Premium पर।
110, और पे ऑफ भी कितना करना है, मान लीजिए 105 करना है। आप कहोगे भैया लिया 110 दे रहे हैं 105 या 110 भी दे रहे हैं, तो, तो क्या दिक्कत है। चलो यहां पर देखें तो हमें क्या हो रहा है, 110 लिए 105 दे रहे हैं, नुकसान कहाँ हो रहा है भैया? नुकसान हो रहा है जो 110 में इशू किया है, जो ये 10 रुपए इशू के समय हमें एक्स्ट्रा मिला है, ये पैसा तो सिक्योरिटी Premium रिजर्व वाले खड़े हैं, वो कह रहे हैं भैया सेक्शन 52 के अकॉर्डिंग 10 रुपए तो मेरे में जाएगा, डिबेंचर में तो 100 रुपए जाएगा। अब सोचिए डिबेंचर में अगर 100 रुपए जाएगा, ओरिजिनल 100 रुपए जाएगा और पे ऑफ कर रहे हैं 105, तो नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पर 5 रुपए का हमें फ्यूचर में नुकसान हो रहा है। I hope ये बात समझ आई होगी आपको। अब हम एंट्री करते हैं, देखिए गाइस इशू में, देखिए इशू की जब एंट्री करेंगे तो bank account debit two percent debenture application and allotment. Alright guys, कितना पैसा कितना आएगा 110। ध्यान से समझना, percent debenture application and allotment कितना आएगा गाइस 110। और उसके बाद गाइस फ्यूचर में लॉस कितना हो रहा है 5 रुपए, इसको आपको बुक करना पड़ेगा। Again loss on issue of debenture कितना आ जाएगा 5, और 2 में परसेंट डिबेंचर ओरिजिनल में हमेशा, सॉरी डिबेंचर में हमेशा ओरिजिनल अमाउंट आता है 100, और 2 में सिक्योरिटी Premium रिजर्व कहेगा भैया 10 रुपए तो मेरे हैं, मेरे में डालो, और 5 रुपए किसमें जाएगा premium on redemption of debenture, हमने डब्बे में डाल दिया क्योंकि जब Redemption होगी तो इसमें से निकाल कर दे देंगे। यस भैया बिल्कुल सही, अच्छे से क्लियर हो गया। अब हमें अब Redemption की एंट्री बताइए, अब तो हमें आ गया भैया परसेंट डिबेंचर लिखो आप 100, यस बिल्कुल सही। फिर आप Premium ऑन Redemption डब्बे में जो डाला है उसको खत्म करो, कितना 5, और 2 में क्या हो जाएगा डिबेंचर होल्डर 105, और उसके बाद debenture holder account debit to क्या हो जाएगा bank, that would be 105 and 105। और वही बात लॉस को हम अगेन उसी साल राइट ऑफ करवाएंगे, किससे, पहला सिक्योरिटी Premium, दूसरा कैपिटल रिजर्व, तीसरा statement of profit and loss, और उसके बाद premium of redemption of debenture. मैंने वही बात बताई, लॉन्ग टर्म बोरोइंग और शॉर्ट टर्म बोरोइंग ये किस तरीके से है उस तरीके से इसको शो कर दिया जाएगा। अब हमारे पास आ रहा है इसका लास्ट केस गाइस, इसके बाद ये टॉपिक हमारा खत्म। चलिए गाइस देखिए अब क्या आ रहा है, issue at, issued at discount, yes guys, और Redemption एट Premium, यस भैया। अब हम बता सकते हैं, हम कोशिश करते हैं, बताओ फिर 110 में, चलो इशू की एंट्री में हम कोशिश करते हैं। देखिए भैया अब पहले ये बताइए क्या लॉस हो रहा है? यस भैया बिल्कुल हो रहा है, क्योंकि आपने बोला डिबेंचर में तो ओरिजिनल जाता है, 100 रुपए वाला 110 में पे कर रहे हैं, नुकसान तो 10 रुपए का, 20 का नहीं है, भी 10 ही हो गया, 10 ही हो गया। फ्यूचर का मैं बात कर रहा हूं, फ्यूचर का नुकसान वैसे तो 20 का हो रहा है, लेकिन फ्यूचर का नुकसान गाइस 10 हो रहा है, मैं फ्यूचर के नुकसान की बात कर रहा हूं। अब बताइए तो आप भैया एंट्री होगी bank account debit two percent debenture application and allotment, पैसा आएगा 90, बिल्कुल सही, आप तो बिल्कुल सही हो। उसके बाद percent debenture application and allotment 90 आएगा। अब हमने सोलह नब्बे में किया, तो इसे Discount बोला जाता है। बिल्कुल सही, आप तो बिल्कुल सही है। Discount on issue of debenture कितना आ गया, Issue of Debenture 10। और उसके बाद भैया फ्यूचर में लॉस भी हो रहा है तो उसको हम लॉस से डिनोट करते हैं, तो loss on issue of debenture कितना आ गया 10। इसके बाद भैया परसेंट डिबेंचर में हमेशा ओरिजिनल आता, आता है, बिल्कुल सही। और 2 में premium on redemption of debenture, future के लॉस के लिए हमने डब्बे में 10 डाल दिया, बात खत्म। यस, बिल्कुल सही, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। अब मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, यहां पर हम Discount और लॉस को कंबाइंडली जब दोनों आ जाते हैं तो हम इसको लॉस से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Loss on issue of debenture कितना आ जाएगा 20, क्योंकि loss on issue of debenture is a wider term. ठीक है भैया, और अगेन वही बात, लॉस ऑन इश्यू को हम क्या करते हैं, राइट ऑफ करते हैं, उसी साल करते हैं, आपको क्लियर है। और Premium और Premium ऑन Redemption के बारे में भी मैं डिस्कस कर चुका हूं। अब एंट्री क्या होगी इसकी, Redemption की। Redemption की तो बहुत ईजी है भैया, हम बता देते हैं। बताओ, percent debenture account debit 100, premium में हमने डाला premium on redemption of debenture कितना आ गया 10, और 2 में क्या आ जाएगा डिबेंचर होल्डर 110, और उसके बाद डिबेंचर होल्डर 2 क्या हो जाएगा बैंक। दैट्स इट भैया, ये तो टॉपिक हमें क्लियर, बहुत बढ़िया। आई होप ये टॉपिक और ये लेक्चर आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब आप बहुत अच्छे से इसके क्वेश्चन कर सकते हो, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। आई होप ये लेक्चर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है गाइस, प्लीज इसके ऊपर लाइक कमेंट जरूर कीजिए और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी बच्चों का बेनिफिट हो सके। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन जरूर दबाइए ताकि आपको फ्यूचर की इंफॉर्मेशन भी मिलती रहे। और गाइस, हम, हम डिटेल लेक्चर्स हमारी ऐप के ऊपर, जो कि play store में, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उसमें जाकर हमारे डिटेल लेक्चर भी देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video.